हेलो फ्रेंड्स, PoojazKitchen में आपका स्वागत है। हमारी आज की रेसिपी है beetroot halwa, यानी कि चुकंदर का हलवा। ये हलवा टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी है, क्योंकि चुकंदर एक आयरन रिच फूड है जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सो, अगर आपको हमारी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो फिर हलवा बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो चुकंदर का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई लिया, कढ़ाई को गैस पे रख दिया और गैस को बिल्कुल ही लो फ्लेम पे रखा। उसमें दो tablespoon मैंने घी ऐड किया है और जब घी मेल्ट हो जाएगा तो उसके बाद मैं ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करूँगी। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले बादाम को रोस्ट किया हुआ है। तो देखिए बादाम रोस्ट हो गए हैं, तो इन्हें हमें ज़्यादा देर तक रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बस हम हल्का सा ही रोस्ट करेंगे। तो अब हम पिस्ता को रोस्ट करेंगे। तो पिस्ता भी रोस्ट हो गया है। गैस को बिल्कुल ही लो फ्लेम पे आप रखिएगा, बिल्कुल ही फ्लेम मत बढ़ाइएगा, उससे आपके ड्राई फ्रूट्स हैं वो जल जाएंगे। और अब मैं काजू को रोस्ट कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स में सिर्फ काजू, पिस्ता और बादाम लिया। आप चाहें तो यहाँ पे किशमिश भी ले सकते हैं, ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है। सो, देखिए हमारे ड्राई फ्रूट्स रोस्ट हो गए हैं। तो नेक्स्ट प्रोसेस में हम beetroot को अच्छे से घी में भूनेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के beetroot लिए थे, लगभग आधा किलो beetroot लिए थे। उनको मैंने छीलने के बाद में अच्छे से कद्दूकस कर लिया और अब हम इन्हें घी में लगभग पाँच से छः मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। बट याद से आप गैस को बिल्कुल ही लो फ्लेम पे ही रखिएगा। तो बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे जिससे beetroot हमारे बॉटम में ना लगे और ये यूनिफॉर्मली घी में अच्छे से भुन जाए। तो लगभग पाँच से छः मिनट के बाद में मैं इसमें दो कप दूध ऐड करूंगी। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम दूध यूज़ किया हुआ है और जो दूध है वो मेरा नॉर्मल टेम्परेचर पे था। तो यहाँ इसको मैंने अच्छे से beetroot को दूध में डिप कर दिया है। गैस का फ्लेम मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया था, मतलब गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम फ्लेम रख दिया था। तो बीच-बीच में मैं इसको चलाती रहूँगी जिससे आपका जो हलवा है वो बॉटम में ना लगे और beetroot यूनिफॉर्मली पक जाए। तो कुछ देर के बाद में हम जब इसकी दूध की क्वांटिटी काफ़ी कम हो जाएगी तब मैं इसमें हाफ कप चीनी ऐड कर दूँगी और चीनी को भी beetroot हलवे में अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पे आप क्या करना है कि हमें दूध की क्वांटिटी को रिड्यूस करना है। तो आप गैस का फ्लेम थोड़ा सा कम कर दीजिए क्योंकि दूध की क्वांटिटी कम होने लगी है। तो गैस का फ्लेम मैंने लो मीडियम फ्लेम पे रख दिया। तो दूध की क्वांटिटी काफ़ी रिड्यूस हो गई है। तो अब मैं इसमें वन थर्ड कप Mawa ऐड कर दिया और ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिया। ड्राई फ्रूट्स को मैंने फाइन काट करके यहाँ पे ऐड किया है। तो इन सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने बचा लिए थे गार्निश करने के लिए। अब इसको गैस का फ्लेम आप लो मीडियम फ्लेम पे रखिए और बार-बार बीच-बीच में चलाते रहिए क्योंकि दूध की क्वांटिटी काफ़ी कम हो गई है। तो अब halwa को बॉटम में लगने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो इस वजह से हमें बीच-बीच में इसको चलाते रहना चाहिए। तो अब देखिए हमारा halwa अच्छे से भुन गया है, दूध की क्वांटिटी लगभग ख़त्म ही हो गई है। तो अब इसका टेस्ट और भी अच्छा इन्हांस करने के लिए मैंने इसमें इलायची पाउडर ऐड किया है। तो आप हलवे को जितना अच्छे से भूनेंगे उसका स्वाद उतना ही अच्छा आता है। तो आप इस हलवे को अच्छे से भून करके ही खाइएगा, तभी इसका स्वाद और भी अच्छे आएगा। तो हमारा halwa रेडी हो गया है। तो गैस को टर्न ऑफ कर दीजिए। देखिए इस तरीके इसका halwa हुआ है। तो अब इसको प्लेटिंग करने का टाइम है, तो मैंने एक प्लेट में इसको सर्व कर लिया है और इसको स्पून की हेल्प से एक थोड़ा सा स्प्रेड कर दिया। और उसके बाद में मैंने इसे थोड़े से Mawa से और ड्राई फ्रूट से गार्निश कर दिया है। तो अब देखिए हलवे का कलर कितना अच्छा आया हुआ है। तो वैसे तो आप गाजर का, सूजी का, मूंग दाल का, लौकी का, हर तरीके का halwa ट्राई करते हैं। तो आप ये चुकंदर का halwa भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं 100% गारंटी देती हूँ कि अगर आप ये halwa टेस्ट करेंगे तो आप बाकी के हलवे भूल जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी halwa है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल पर ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको अब हमारे आगे के अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन मिलते हैं।